कोरोना को लेकर समिक्षा बैठक होनी है साड़े दस बजे सीम गहलोत के आवास पर ये बैठक होगी सीम गहलोत लेंगे कोविड को लेकर बैठक सुभा साड़े दस बजे सीम आवास पर ये बैठक होनी है बड़ी खबर वैक्सिनेशन को लेकर भी समिक्षा की जाएगी सुभा साड़े दस बजे लेंगे सीम आवास पर बैठक इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे समवदाता दिनेश जांगी हमार से जुड़ गए हैं दिनेश क्या कुछ जानकारी क्या कुछ और मुद्दों पर बाचीत हो सकती है जी देखे राजस्तान में कोईट के पिछले दिनों से जो पॉजिटिव कैसे जो लगाता है बढ़ते जा रहे लेकिन वैक्टिनेशन का काम भी शांदार हुआ है पूरे हिंदुस्तान की बात करें तो टॉप फ्री में वैक्षिनेशन में राजस्तान का जो है नाम है लेकिन मुख्यमंत्री ऐसों गैलोस किसी तरह की डिलाई नहीं चाहते है इसनी उन्होंने पिसले दिनों आठ तई सहरों में नाइकर्जू भी लगा दिया है लेकिन उसके बावज़ूद कैसेज की तादाद है वो लगातार बढ़ती जा रही है तो इसको लेकर आज एक रिव्यू बैठक लेंगे और स्वासिवार के अफ़रों को एहम दिशा निर्दे बेर सकते हैं कि किस तरह और तक्ती है वो बरती जाए और वैक्सिनेशन का जो काम है नई गाइडलाइन आई है कि पैस्दारी साल पलस के सभी लोगों को अभी ये वैक्सिन लगाई जानी है उसको लेकर सियमसों गेलोथ इस यू बैठक में पूरी जानकारी जुटाएंगे और उसके बाद आखिर में एहम दिशा निर्दे दे सकते हैं और उसके बाद एक गंटे बाद केबिनेट की बैठक भी रखी गई है तो इसने जुड़े कुछ फैसले हैं जो केबिनेट में रखे जा सकते हैं जिने फिर लागू किया ज़र सकते हैं जी दनेश आप हमारे साथ बने रही है ऐसी बीच रुख कर लेते हैं एक और बड़ी खबर का आपको रूबरू करा रही हैं गहलोद काविनेट की बैठक होनी है आज 15.30 बजे CMR पर यह बैठक होगी 15.30 बजे CMR पर यह बैठक होगी दिनिश एक बार फिर आपका रुख करना चाहेंगे और जानना चाहेंगे कि यह क्या कुछ मुद्दे होंगे जिन पर चर्चा की जाएगी? जिन पर चर्चा की जाएगी? जिन दिनेश तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया जिन पर चर्चा की जाएगी? जिन पर चर्चा की जाएगी? जिन पर चर्चा की जाएगी?